चाम के पाट बज़ रहें आप वेकने टीवी नाइन भारत वर्ष मैं हूँ आपके साथ प्रीती रगुनंदन शुरुआत करें बड़ी खबर के साथ इस वक्त की बड़ी जानकारी है कि चौधा शर्णार्थियों को भारत की नागरिक्ता मिली है और C.A. के तहत दिये गए ह आज 300 लोगों को नागरिक्ता सर्टिफिकेट मिले है नाई दिली में नागरिक्ता सर्टिफिकेट दिये जाने की तस्वीरे इस वक्त आपके सामने है तस्वीरे आपको हम दिखा रहे हैं ये तस्वीरे आज की एहम तस्वीरे है चौधा शर्णार्थियों को भारत की मनीश या हमारे साथ हमारे सेयोगी इस खबर पर जुड़ रहे हैं मनीश जो नागरिक्ता सर्टिपिकेट बाते गए हैं ये कहां कहां के लोग हैं जोने C.A. के तहत नागरिक्ता दी गई है मनीश में आपको रोक रही हूँ सीधे ग्री मंत्री अमिर शा का इंटर्विव दिखाते हैं ये आप लड़ रहे हैं दिखे आप एक पत्रकार के दुष्टी से देख रही हैं मैं ऐसा मानता हूं कि चुनाओ का और चुनाओ के परिणाओं का दो दुरुष्टी से बहुत महत्व हैं जो भी सरकार चुन कराएं उसको देश के हर हिस्से से समर्थन प्राप्त हो और सरकार स्थीर और पून बहुमत की हो कि सरकार अंतत्तों गत्वा संकल्पत्र या घोष्णापत्र के आधार पर चुन कराती है तो पॉलिटिकल पार्टी जो चुनाओं में जा रही या पॉलिटिकल पार्टी इसका ग्रूप जो चुनाओं में जा रहा है उसका घोशना पत्र पर ज्यादा से ज्यादा कॉंसिट्रेंसी से जन्समर्थन किसी भी सरकार को काम करने का विश्वास देता है और स्थिर्टा नकिवल देश दुनिया भर में हमारे देश की 130 करोड की जनता की जो इच्छा है इसकी व्याख्या करती है तो मैं मानता हूँ हमारे 400 पार के नारे को विपक्स ने हमेशा की तरह एक कि सौर्ट साइट उनकी जो कि बहुत कम दूर की द्रश्टी होती है इससे देखकर इसको पुलिटिसाइज करने का प्रयास किया है मगर मैं निश्ची तुरुप से मानता हूँ स्थीर सरकारे देश को ताकत देती है स्थीर सरकारे नीनायक कदम उठाने में सहायक होती है स्थीर सरकारे गरीबों को कल द्यान करने में सहायक होती है स्थीर सरकारे अतंकवाज नकसलवाज जैसे इंटर्नल सिक्यूरिटी के खत्रों को कुचल देने के लिए मदद रूप होती है और स्थीर सरकारे देश के एजंडे को और दिसकी स्थिती को दुनिया में बदलने भी बहुत साहय को तो जो 400 पार का जो नारा था उसको आप मिसिंटर्प्रेट केजिए कुछ भी कहिए अपर ऑपोजिशन ने तो कहा था कि आप रेजरवेशन हटाने के लिए कर रहे हैं आप मुसल्मानों के हग को छीनने की बात कर रहे हैं उनका जो रेजरवेशन है उसे अदम है उसके लिए था not for taking out reservation देखे इसमें मैं आपको इतना ही बता सकता हूं कि जब विपक्स इतनी ओची राधनेती करता है तो हम तो रिष्व यहन पड़ हैं मगर हमने देश की जनता के सामने बहुत अच्छे तरीके से सपस्ट किया है कि अगर हमारा उद्य आरक्षन हटाना होता तो दस साल से हमारे पास बहुमत था सुखिस की जनता नहीं दिया था हम ने तो वुझा UP TAK मुस्लिमानों के अरफ हम हूँ कि धर्म के आधार पर इस देश में आरक्षन नहीं होना चाहिए समविदान की स्कीम नहीं है समविदान इससे सहमत नहीं है और भारतिय जनता पाटी धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होने था आपने कहा कि 400 का जो टार्गेट था वो आतंक और नकसलवा जैसे को कुचलने के लिए ऐसे रीजन्स के लिए था लेकिन हिमंता जी ने कहा कि 400 पार का नारा जो है मतुरा में कृष्ण जनभूमी, काशी में ग्यानवापी हटाकर विश्वनात मंदिर और पीयो के को पूर्ण तरह भारत के साथ जोड़ने के लिए इसलिए 400 का नारा देखे पीयो को पाक उक्यूप कस्मीर का जहां तक सवाल है एकिवल भारती जनता पाटी नहीं देश की संसत का कमिटमेंट है पाक उक्यूपाई कस्मीर भारत का हिस्सा है और इस पर हमारा अतिकार है इसको कोई कश्मिल का डिमांड न करिए मैं उनको पूछना चाहता हूं कि 130 करोड की आबादी व्याला जनसंख्या वाला एक्टोमिक पावर भारत इमहान देश क्या किसी से डर कर अपने धिकार जाने देगा किस प्रकार की सोच और रहूल बाबा ने देश की जनता के सामने एक्स्प्लेंड करना चाहिए इनके एलाइंस के नेता और इनकी पार्टी के नेता क्या कहना चाहते हैं पाकिस्तान का संद्मान करो मतलब क्या पाक उक्क्यूपई कस्मीर जाने दे वो कभी नहीं हो सकता मैं पूनत आया इस बात पर भारतिय जनता पार्टी का मत रखने रखता हूं कि भारतिय जनता पार्टी मानती है कि पाक उक्क्यूपई कस्मीर हमारा है और हमें ही मिलना चाहिए और वो नहीं आता है तब तक हम सब का दाई तो अतुड़ा है पर कोई प्रोएक्टिव कदम आज तक लिया नहीं है सर्थाने आपके इंटर्वी में बता कर प्रोएक्टिव कदम नहीं उठाए जाते उचित समझ पर देश की और दुनिया की सीती देखकर मगर यह हमने हमारे एक लक्स तरह किया पर वहाँ पर पहली बार वहाँ पर आजादी के नारे लग रहे हैं वहाँ पर भारी तादात में पाकिस्तान फॉज भेज रही है वहाँ पर जो अप्राइजिंग है उसे कुचलने के लिए और भारत की तरफ से कोई मतब चाहे सरकार हो या फिर कश्मीरी लीडर्स हैं वो कुछ नहीं कहते हैं जब भारत में ऐसे पत्राव होते थे प्रोटेस होते थे वहां के राजनेता हमेशा कहते थे हम वी आर विद यू हमारा नैति हमारी नैतिक जिम्मेदारी हैं आपको सपोर्ट करना देखिए वहां के डिस्पूट्स के आधार पर पाक उक्यूपाई कस कश्मीर हमारा है क्योंकि पूरे कश्मीर का मर्जर भारतिय संग के साथ हुआ है वो अधिकार को कैसे लेना वह भारत का सवाल है वहां के मिसमेनेजमेंट का सवाल नहीं है और हिमंता जी ने जो कहा था कि ज्यानवापी की जगह विश्वनात मंदेर और कृष्ण जन्भू यह भी 400 का नंबर जो है टार्गेट उसके लिए वो दोनों के सुप्रीम कोर्ट के सामने है सुप्रीम कोर्ट नहीं नहीं के सामने किसी तर पर पड़े हैं लंबी थे नहीं ने इसका संग्यान भी लिया है इस पर मेरा कुछ भी कहना उचित नहीं होगा क्योंकि जब नहीं नायलas एक डिसप्ट को सीज करकर सुनवाइं कर रहा है मैं नहीं मानता किसी ने इसमें दखल करनी चाहिए नSAILaya को अपना काम करने देरेले जैसे राम मंदिर के लिए कैप झीए नहीं ना राम मंदिर में हमने न्या-यली के फैसला आने के बाद ही कंस्रक्षान का फैसला क वो आपका political decision उसमें आपको political फाइदा मिला कि नहीं मिला आप तक देखे राम मंदिर हमारे लिए political फाइदे नुक्सान का प्रस्त नहीं नहीं था सुरुवात से देश के करोडों लोगों की विश्वास का सवाल था आस्था का सवाल था और करोडों लोगों की स्रद्धा का स देखे वो नारे जनता लगा रही है ज्यादातर आप इनने दिखाऊगा मंच पर से नहीं लगते हैं जनता में से लगते हैं तो जनता के नारे को political party लीडर या तो आप भी नहीं तै कर सकती वो तो जनता ही लगाएगी इसमें डेमोक्रेसी है ना इसलिए परन्तु इंडिया गढवंदन ने प्रान प्रतिष्टा का कारेक्रम का बहिसकार किया और मेरा स्पस्ट आरोप है जिसका जवाब उन लोग देते नहीं किनोंने अपनी माइनोरिटी वोट बेंक के डर से वहां जाना मुनासिब नहीं समझा उनकी party के कुछ लोग आपके party में आये थ वो हमारी party में आये मगर मेरा एक ही मुद्दा है कि एद के दिन कि आपको मुस्लिम भाईयों के साथ एद मनाने में कोई जिजग नहीं आप मुस्लिम नहीं हो तो भी मगर हिंदू होते हुए राम मंदीर की प्रान प्रतिष्टा में नहीं जाते है क्योंकि मुस्लिम वॉट बेंक आपको आपसे नाराज हो जाएगी किस तर की politics है आप अपनी खूद की identity के साथ छे कर रहे हैं चल कर रहे हैं अमिशा जी कई experts हैं वो कह रहे हैं कि जब पहले दो राउंड या तीसरे राउंड तक narrative जो था वो मच्छी, मटन, मुस्लिम, मंगल सूतर पे था और अब जाके महिला पर है कि 2024 की जो election की जो चाबी है वो महिला वोटर के पास है देखिये सारे narrative आप लोग बनाते हैं आप लोग तोड़ते हैं आप लोग घड़ते हैं भारतिय जनता पार्टी का और NDA का एजेंड़ा बहुत स्पष्ट है दस साल में मोधी जी ने ने गरीब कल्यान के लिए थेर सारे काम करी हैं दस साल में देश के चव क्यों मकी विकास के लिए हमने बहुत काम की हैं दस साल में देश सुरक्षित हुआ है दस साल में देश सम्रूद हुआ है और दस साल में ठेर सारी जिद्धी टैप की समस्याओं से देश को निजात मिली है और यही हमारे इलेक्षन का एजंडा है कि भारत का गवरव पुरी दुनिया में बढ़ा है और वो मोदी जी के एफर्स के कारण, उनकी समता के कारण, उनकी समविधन सिलता के कारण और एजंडा को निचे तक पहुचाने के इनके सभाव के कारण पाए पर यह सिर्फ नारेटिव की बात नहीं है जो फर्स टू-थरी राउंड की बात है वहाँ पर महिला वोटर्स जो है, बहुत से लोग कह रहे हैं कि महिला वोटर्स जो है वो अपने पुरुष वोटर्स के संख्या में ज्यादा आए हैं और फिर जो पहले जो करते थे, जो पुरुष फैमिली के किसी सदसे ने कह दिया कि यहाँ वोट डालना है, उस हिसाब से नहीं कर रहे हैं, उनका अपना मन है तो अगर ऐसा है, तो अच्छी ही बात है, देश की माता हो बेनों ने अपनी इच्छा के अनुशार वोट देना ही चाहिए क्या आपके कोई ऐसे पॉलिसीज हैं कि लाभारती जो है, वो महिलाएं हैं, इसलिए लाभारती छोड़िये ना, स्मीता जी आग तो आप मुझे बैठकर सवाल कर रहे हैं, कल हो सकता है आप संसद में बैठकर सरकार को सवाल पुछे या विपक्स को सवाल पुझे, क्योंकि 33% रिजर्वेशन इतने सालों से, और किसी नहीं किया, नहीं पार्लामेंट आई तो मोधी जी ने सबसे पहला बील लाना, कौन सा उचित समझा, तो 33% आरेक्षन विधान सबाओं में और लोग सबाओं में लाना, मोधी जी ने उच इंट्रव्यू बंगाल में कर रहे हैं, यहीं पर संदेश खाली का इंसिडेंट हुआ था, और यहां पर मुख्यमंत्री जो हैं, वो महिला हैं, उन्होंने कहा कि जो संदेश खाली का इंसिडेंट था, वो BJP का शडियंतर था, उनसे रचा गया, ये खेल था, दिखे, मैं क परेसान हो जाते हैं, उसको उजागर करते हैं, सारवजनिक करते हैं, तो वो छिपाने के लिए फिर सत्याचार करें, संदेश काली इसका क्लासिक एक्जाम्पल है, एक महिला मुख्यमंत्री के नाक के नीचे, धर्म के आधार पर धेर सारे महिलाओं के साथ दूसकर्म होता है, और वो छुप बैठी है, हाइकोर्ट को इंटर्विन करना पड़ता है, दोस्यों को पकड़ने के लिए, उसके बाद भी जान ठीक से नहीं होती है, तो CBI को हाइकोर्ट देती है, उनको सर मानी चाहिए, विपक्ष कहता है कि जहां आप संदेश खाली का इंसिडेंट उ दिखें, आप करना टक से ही आती, वहां सरकार किसकी है, उनको एरेश करने की जिम्मेदारी किसकी है, कॉंग्रेस की, मेरा बहुत स्पष्टमत है कि कॉंग्रेस के डेपेटीज सीम वोकल लिगा जाती से आते हैं, उनको ने वोकल लिगा वोट बेंग, वेल्ट का होने तक इनको हाथ नहीं लगा है और अपनी वोकल इजा वोट बेंक को प्रोटेक करने के लिए उनको जाने दिया है जिम्मेदारी अगर किसी की है तो उनकी है जैसे ही गटना बाराई मेरी पार्टी की और से मैंने ही स्पष्ट किया था बले हमारे अलाई हो कठोर से कठोर कदम उठाना चाहिए या तो वो सिभी आई को देने बंगाल में जो इलेक्शन रिलेटर हिंसा होती है उसके बारे में आप कुछ बताएंगे हमें दिखे बड़ा दुरभाग्य पोह है एक जमाने में यूपी बिहार में रेगिंग होती थी चुनाव आयो प्रिवेल कर गया रेगिंग समाप्त ह हो गए तीरे दीरे चुनावी कल्चर भी बढ़ला एक जमाने में आतंकवादी कस्मिर के अंदर वोटिंगी नहीं होने देते थे दो दिन पहले वहां पर भी 35% वोटिंग होई एक रेकोड है मतलब अतंकवाद जब से सुरू हो तब से अब तक का रेकोड है परन्तु चुनाव के बाद 10 दिन में 53 लोग मरें चुनाव की बाद चुनावी हिंसा छोड़ दीजे पर यहां है को ने ओर करना पड़ेगा आप वाट्सप पे परचा डाल रहें जब पार्टी की एक्सपांशन की एक्सरसाइज चलती है नीचे कोई दूसरी पार्टी के कार्यकरता बनते हैं तो उनको लटका दिया जाता है को कोई टीमसी छोड़कर यहां आएगा तो उसको फासी चड़ा देते हैं और कहते हैं आत्मत्या कर दी कि मैंने ऐसा दूस्य कहीं नहीं देखा एक जमाने में केरल में भी हिंसा होती थी परन्तु केरल की हिंसा मार्पिट वाली होती थी तो गरीब लोगों को आप फासी पर लटका दोगे जिन्दा जला दोंगे कई सारी ऐसी घटना है मैं तो आपकी चैनल से दर्ख्वास करूँगा कि ऐसे दरस से ढून लीजे फासी जटने वाले और जिन्दा जलने वाला एक आदमी अपना वीडियो करकर अपिल करता है मैं तो जल अब जलकर मरने वाला हूं आप इस सासन को बदली है इलेक्शन कमिशन ने साथ फेज़स में चुनाव किये थे सेंट्रल फोर्स इतने भेजे गए हैं फिर भी हो रहा है यह दिखे इस बार पहली बार चुनाव के दूरान इस हिंसा नहीं हो रही है मगर घज चुनाव में भी चुनाव के दर्मयान कम हिंसा हुई जितने के बाद ममता जी ने हिंसा का तांडव खेला और कि यह हमारी तो सपत ही नहीं हुई तो वैक्यूम पिरियेड जो है उसका वो उप्योग करती है मैं मानता हूँ वैक्यूम पिरियेड में भी इलेक्शन कमिसन ने सुरक्षा की चिंता करनी चाहिए क्योंकि सपत के बाद तो उनकी constitutional responsibility होती है जब तक वैक्यूम पिरियेड है इसकी चिंता करनी चाहिए ममता बैनर जी जो है वो हर एक राइली में कहती है कि सीए का फॉर्म मत साइन कीजिया आपको नागरिक्ता नहीं मिलेगी और आप कहते हैं कि डरना नहीं चाहिए आज ही आज ही मैं आपको एडवांस में समाचार दे जाहूं दिल्ली में प्रथम तिन सो लोगों को नागरिक्ता मिलने जा रही है कि यह देश का कानून है श्मिता जी और इसको इस तरह से जुठाय नहीं जा सकता जो हिंदू सी बहुत जहिन क्रिश्चन बढ़ पाकिस्तान अरे पाकिस्तान बंगलादेश और अफगानिस्तान से आएं वो सारे लोग दोजार चौदा के पहले जो सरनार्थी बनकर आये उनका धिकार है डॉक्मेंट हो नहों उनको नागरिक्ता मिलेगी आपने का कि अगर बंगाल में बीजे भी को तीस से ज्यादा सीट मिलते हैं तो ममता बैनर जी की सरकार नहीं रहीगी ऐसे कैसे उनकी खूद की सरकार में उनकी कारेपद्दती और भतीजे को तवज्जू देने के कारण धेर सारा असंतोस हम देख रहे हैं और जनता का जनादेश अपने आप में बहुत महत्वपून चीज होती है एक बार जनता का जनादेश कंप्लिटली इनके खिलाप जाएगा अबीवी मेरी बात पर काये हूं हम 24 से 30 से जितेंगे और निश्चित उपसे बंगाल के जनता इस वर बहुमत सी नरेंदर बोदीजी को देने जा रहे हैं क्या यही कारण है कि ममता मैनर जी जो है वो इंडिया अलाइंस पार्टनर्स के राज़ों में जाके प्रचार बिलकुल नहीं कर रही है हालां कि इंडिया नाम ही शायद उन्होंने दिया था वो एटलीस वो क्लेम करती है पर उन्होंने कोई प्रचार नहीं किया वो सिंगल गई है उनका संबन जो है नवीन बाबू के साथ थोड़ा सा खटा मीटा रहा है इन दे पास्ट उदीशा आप जा रहे हैं वहां का आप बताईए कि वहां चल क्या रहा था क्योंकि नवीन बाबू जो हैं वो अपना प्रीवेस रेकॉर्ड तोड़ना चाहते हैं साइमल्टेनियस इलेक्शन्स हो रहे हैं वहां पर तो बीजेपी का क्या वहां पर क्या रणीती है देखे स्मिता जी एक बात समझ लीजी ये बात को नवीन बाबू ने भी स्विकार करना चाहिए कि ओर इसा बएदेश के बाकी हिस्सों की कंपेरिजन में इतना विक्सित नह क्यान के पियों को पाक ओक्वपाइफ कस्मीर का जहां तक सवाल है एक वल भारती जनता पाटी नहीं देश की संदसब का कमिटमेंट है है कि पाक कुपई कस्मीर भारत का हिस्सा है और इस पर हमारा रातिकार है इसको कोल जुखला नहीं सकता या जो फारुक अब्दुला जी और कॉंग्रेस के नेता कह रहे हैं कि पाकिस्तान के पास एटम बम है तो उनको सन्मान करिये पाक उप्यूपई कस्मिल का डिमांड न करिए मैं उनको पूछना चाहता हूं कि 130 करोड़ की आबादी व्याला जन्संख्या वाला एक्सप्लेंड करना चाहिए इनके एलाइंस के नेता और इनकी पार्टी के नेता क्या कहना चाहते हैं पर वो है ना बीस दिन और बाहर है उन्होंने का है कि अगर इस्यू अभी तो चल रहा है ना देखे कितना चलता है वो कैंपेइन में तो कह रहें कि अगर जाडू पर वोट लगेगा तो उन्हें जेल जाने की ज़रूरत नहीं होगी देखे तो मैं तो मानता हूं कि सुप्रीम कोर्ट का स्पष्ट रूप से कंटेंट है इनका कहने का मतलब है जो विजय होता है सुप्रीम कोर्ट उनको दोसी होने के बावजुद भी जैल नहीं बेती अब जीन जद सावों ने उनको जमनत दी है उनको यह सोचना है कि उनके जज़्जमेंट का क्या उपियोग या दुरूपियोग हो रहा है आप उस ज़ज्जमेंट के बारे में क्या कहेंगे इंटरिम बेल देखे सुप्रीम कोर्ट को अधिकार है नयाई की वियाख्या करने का पर पहली बार हो रहा है कि मगर मैं मानत हूं कि रूटीन और नॉर्मल प्रकार का जूडिसल जज्जमेंट नहीं है काफी लोग देश में मानते हैं कि स्पेश्चल ट्रीटमेंट दिया गया है के जिवाल जी कह रहे हैं कि आप लोगों ने इतने कैमरा लगाये हुए थे पीमो तक में कैमरा का एक फीड जा रहा था वो सब देख रहे थे कि एक के जिवाल जी तूटते हैं कि नहीं और वो कह रहे हैं कि मैं टूटा नहीं हूं और वो बीजेपी मेरे से इतना डरते हैं तिहार में तिहार उनके पास है हमारे पास नहीं है यह कंट्यूनेस्ट जूट बोलते हैं जैल प्रसासन दिल्ली सरकार के एलायंस का नारेटिव कभजा कर गया क्योंकि वो कहते हैं पहले कि प्रधानमंत्री फुर्टम नहीं रहेंगे तो मोधी की गैरंटी मोधी की गैरंटी नहीं वो अमिशा जी की गैरंटी बन जाएगी क्योंकि कमान आप संभालेंगे चलिए आप इतने इतना सिर्यस्ली मत लीजे सिर्फ बाई सिटलर रहे हैं और वो गैरंटी दे रहे हैं पुरे देश का में बिजली खाब इलमाप कर दूगा अरे भाई तुम बाई सीटलर तरी सरकार कहां से बनेगी हम मौला क्लिनिक बना देंगे और मैं कई बार स्पष्ट कर चुका हूँ फिर से स्पष्ट करना चाहता हूँ 29 तक मोदी जी ही रहेंगे और केजरिवाल आपके लिए कोई अच्छा समचा नहीं है 29 के बाद भी मोदी जी ही अमरे चुनाव भ्यानों का नेता है उनके नित्रुत में ही हम चुनाव रहें महराश्चा पर पूछती हूँ महराश्चा में आपकी पार्टी पर इल्जाम है कि आपने रिजिनल पार्टी को तोड़ा है चाहे न्सीप में नहीं पोड़ा है मुझे दो बात का जवाब दीजे अगर सरत पवार जी अजित पवार को अपना वारिस बनाते तो पार्टी तूकती क्या और उद्धव जी अपने बेटे की जगए एकनाथ सिंदे को महत्व देते तो पार्टी तूकती क्या यह उद्धव जी के बेटे प्रेम के कारण और सरत पवार जी के बेटी प्रेम के कारण उनकी खुद की पार्टी या तूटी है खाम खाम पर इंजाम लगा रहे हैं वो ऐसी वियोस्ता चाहते हैं राजा साही जैसी कि बाप के बाद बेटा या बेटी ही उत्रा अधिकारी बने अब है तो लोग तंत्र इस तेश में तो काफी लोग इसको स्विकार नहीं करते हैं वो अलग हो रहे हैं ये रीजनल पार्ट जी कहते हैं कि अब वक्त आ गया है महराश्टा में और बाकी राजों में भी जो रीजनल पार्टी से वो कॉंग्रेस में वे शुड़ मर्ज विद दो कॉंग्रेस तो इसका मतलब सहरत पार जी स्विकार कर चुके हैं कि सुपरिया जी पार्टी नहीं चला सकती है पार्टी कि चलाने के लिए नहीं कहा। उन्हें कहा कि कांघ्रेस अब उनको कांघ्रेस पार्टी को हुआ करने का वक्ता क्या है। तो इतने सालों से क्यों नहीं किया सरत पारजी ने बताईये मुझे।। आप guarantees की बात कर रहे थे, आपने Congress की guarantees को Chinese guarantees का, पीओके की तो बात चली रही थी, आप चाइना को भी लेके आ गए conversation में? Chinese guarantee मैंने टिका उपना के अधर परका है, यह सच नहीं होता है, मैं बताता हूँ, मैं अभी तिलंगणा गाया था, वहां की मैलाय रहा देख रही है, कि हमारा बाराजार रूपया कव बाये था, वहां के किसान दो लाके कर्जमाफिकी रहा देख रहे है, वहां की बच्चियां स्कूटी की रह देख रही है, जो रेव्न थ्रेडी ने प्रमिस की नहाँ रह राहूल जी ने किया था, उनकी गेरणटी थी, अब ठुण रहा है रहूल जी को, वो तो दक्षिन में चुनाव खातम हो गए, रहूल जी अब उतर में आ गए है, उतर में आगे हैं, वकर दक् पार्टी उभर के आएगी बीजेपी और विपक्ष कहता है दक्षिन में बीजेपी साफ और उत्र में हाफ देखे मैं अपने बयान पर कायम हूं करनाटक तेलंगाना आंद्रप्रदेश कीरल और तमिलाण यह पांच राज्य मिलकर जितनी सीटे हैं इसमें भारतिय जनता पा कर बाहर आएगा इस चुनाओं में उत्रप्रदेश में अब प्रचार इधस पिक्ट आप आप वहां पर कितनी सीट कहते हैं आपने हम सीटों में बड़ोतरी करेंगे हमारी कितने वह अभी कह नहीं सकते तीन चरण बाकी है परन्तु लास गर्चुना में 65 सीटे मिली थी हम इससे और आगे जाए अब राइबरेली में आपने प्रचार किया वहां पर आपने कहा कि जो सुनिया गांधी है उन्होंने अपना MPLAD funds जो है वो सिर्फ माइनॉरिटी अगर किया तो फिर उसमें क्या बुराई है आपके वाक्य को ही में एलोब्रेट कर सिर्फ पर आपकती है बाकी की वोटर आपके नहीं है क्या टिकन फॉर डंटे डिले रहे हैं इतना ही छूटा सा सवाल है वहां पर जो आपका कैंडिडेट है उसका स्टेचर गांधी फैमिली के मुकाबले थोड़ा कम नहीं है क्या आप एक किसी और कैंडिडेट को वहां पर मैं नौ साल का था नौ साल का था तब नारे लगाता था इमर्जंसी की खिलाप थोड़ा बड़ा हुआ हम आसाम के नर्जंहार के लिए नारे लगाते थे आसाम की गलिया सुनिये इंदिरा गांधी खुणी है स्ट्षेचर देश की जन्ता बनाती है कहीं जन्म लेने से नहीं बनता है संटाजी हम सब सामान्य परिवार से जन्म लिए हैं हमने जन्ता ने बड़ा किया है तो लोक below का मटलब क्या है और मेरी बात याद रहे आप जो कहते हैं कि जिनका स्ट्रिचर कम है वो दिनेश प्रताप सिंह राहूल गांदी के सामने चुनाव जीत कराएं वहाँ पर प्रियांका गांदी जब कैंपेंड कर रहे हैं वो भी एमोशनल अपील कर रही है कि जब मैं छोटी थी तब मैं अपने पिताजी को लेके आई थी जब उनका उनकी मृत्य हुई थी सिखाते हैं अब हमको क्या सिखाते हैं देश बक्ति हम नहीं सिखाते हूं को सिखा है तो उनको जाता है जो सीख सकते हैं हम कहां सिखाते हैं हमारा कोई ऐसा घुरूर नहीं है कि वो देश बक्त नहीं हम अके लिए देश बक्त हैं सब ने अपने देश के लिए काम करना चा इस निज नहीं बता देते हैं तो मत बताई यह आप अगर उनको आपती एक मुझे कैसे पता चला हो गांधी परिवार जो है वो अमेठी में नहीं लड़ा राइबरेली में लड़ रहा है इसे आप कैसे देखते हैं कि देखे कोई भी चुनाव तो कहीं पर से लड़ सकता है मगर राहुल गांदी जीन ने वाइनाड से वाइनाड से वाटिंग के पहले कह देना चाहिए था कि मैं दो जगे से लड़ने वाला हूँ यह हाइड करना मेरे इसाब से ठीक नहीं है लोगतांतिक द्रुष्टी से हो तो भी वो कर सकते हैं प्रण तो मुझे ठीक नहीं लगता वाइनाड की जनता को कहना चाहिए कि मैं दो जगे से लड़ने वाल हूँ आप आपका फैसला करिएगा इसमें क्या पत्ती हो सकते हैं वाइनाड का चुनाव पैक होने के बाद जब पोस्ट पोल सर्वे की जानका अरे में खत्रा दिखता है और फिर आप राइबरेली आते हो तो मैं मानता हूँ यह वाइनाड के मत दाताओ के साथ अच्छा नहीं है राउल गांधी से आपने पांच सवाल पूछे थे क्या उमीद है कि वो जवाब देंगे अब बड़े लोग है वही मुझे मालूम नहीं है वगर मैंने सारवजनिक रूप से पुछा है मुझे लगता है उनको जवाब देना चाहिए आप उने बड़े लोग कहते हैं उन्होंने तो कहा कि हम डिबेट करना चाहते हैं लेकिन बिजेपी समझती है कि प्रधान Milli्टी ग्रह मंत्री सब बहुत बड़े लोग है वो डिबेट नहीं करेंगे गांधी परिवार के किसी भी तो आप के साथ कर रहा हूं मैंनों को आपके साथ बहट कर ऐसे डीबेट करते हुं नहीं देखा हैं उन्होंने इंटर्व्यू दिये नहीं है इस बार कोई मीडिया प्लानिंग उनका अलग देखते हैं अप उन्होंने कई जगा कहा है कि जो इंडिया में जो पदती है जाहे अगनीवीर स्कीम हो या फिर आयाइटी वगेरा उसमें क्या है उन्होंने जाती के बारे में कहा है कि जो अपर कास्ट के आईएस ऑफिसर्स वगेरा है वो जो पेपर बनाते हैं उसकी वज़े से जो ओबी सी या फिर दलित परिवार के बच्चे है वो नहीं वो आंसर्स दे सकते हैं उसके इसमिता जी इनको कुछ जमेनी हकीकत मालूम नहीं है चाहे स्टेट का कैडर हो चाहे ओल इंडिया कैडर हो सब के लिए रिजर्वेशन है झालवेशन है